हाय एवरीवन, मेरा नाम है साजिद मदान। तो आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं बेसिक ऑफ Lighting के बारे में। दोस्तों आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं Lighting की नॉलेज और इसके काफ़ी सारे ट्यूटोरियल्स आएंगे, लेकिन Lighting को परचेज करने के पहले उसके बारे में हमें नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले दोस्तों Lighting के अंदर क्या-क्या होता है, जब हम परचेज करते हैं क्या पता होना चाहिए हमें। जब एक Cinematography के लिए लाइट परचेज करने जाते हैं तो उसमें हम सबसे पहले देखते हैं कि CRI कितनी है, कलर रेंडर इंडेक्स। उसके बाद हम TLCI देखते हैं कितनी है, उसके बाद देखते हैं SSI कितनी है। दोस्तों जब भी आप लाइट परचेज करते हैं तो ये तीन चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। इसके बिना जो आपकी Lighting होगी, अगर ये तीन चीज़ें Lighting के अंदर नहीं है, बिल्कुल वेस्ट ऑफ लाइट है आपकी। और ये चीज़ें हर कंपनी क्लेम करती है, अच्छा ब्रांड क्लेम करता है कि ये तीन चीज़ें। सबसे पहले बात करें कि कलर रेंडर इंडेक्स क्या है। कलर रेंडर इंडेक्स क्या है दोस्तों, जैसे ह्यूमंस आई देखती हैं वैसा का वैसा ही पर सिस्टम, मतलब कि हमारी लाइट दिखा सके और कैमरा कैच कर पाए। मान लीजिए एग्जाम्पल, एक सेब के ऊपर CRI गिर रही है 60, तो उसकी Lighting देख रहे हैं, एक पे है 70, एक पे 80, एक पे 90, एक पे 100। कहने का मतलब है 90 टू 100 के बीच में होनी चाहिए CRI। उसके बाद TLCI design किया गया। अब तो क्या था कि ह्यूमंस आई कैसे देखती हैं, CRI design किया गया। अब कैमरा नहीं कैच कर पा रहा था, फिर TLCI design किया गया। लेकिन जब इसे डिज़ाइन किया गया, दो चिप जी जिसमें दो सेंसर हैं कैमरे के अंदर, बहुत सारे मतलब कैमकॉर्डर्स भी आते हैं, टीवी चैनल ब्रॉडकास्ट सिस्टम के लिए दो सेंसर लगे होते हैं, तो उसके ऊपर इसको पूरा एक्सपेरिमेंट कर दिया गया TLCI को। लेकिन कहीं ना कहीं ये इसकी भी कमी पड़ गई। अब क्या हुआ, जो नए सिनेमेटोग्राफर या लेटेस्ट सिनेमेटोग्राफर जितनी भी हम Cinematography कर रहे हैं वो तो एक चिप सेंसर वाले पे काम कर रहे हैं, तो TLCI भी हमारे लिए कम रहेगी, क्योंकि वो TLCI को माप दिया गया दो चिप सेंसर कैमरा पे। अब फिर तीसरे नंबर पे जो एक सिनेमेटोग्राफर था, जितने बड़े-बड़े मूवीज़ वाले सिनेमेटोग्राफर हैं या हम सिनेमेटोग्राफर हैं, उनके लिए डिज़ाइन किया गया SSI। तो इसकी जो रेशो है 75 से अप है, तो ये बेस्ट है। तो इसके बारे में और डिटेलिंग आप पढ़ सकते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि ये तीन चीज़ें आपने देखनी है कि TLCI हमारी नाइन टू नाइन्टी टू हंड्रेड के बीच में होनी चाहिए, CRI ninety two hundred के बीच में होनी चाहिए और SSI 75% से अबव होनी चाहिए, 70% होनी चाहिए। उम्मीद है कि बेसिक ऑफ Lighting के बारे में आज पता चला होगा कि जब परचेज करनी है क्या चीज़ें देखनी है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। GRY India चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।